ये वीडियो दो तरह के लोगों के लिए है। पहला, जिनके सपने बहुत बड़े हैं, जिनको हर वक्त कोई ना कोई एक नया आइडिया पॉप कर जाता है दिमाग में और फिर उस एक आइडिया से वो कितने कितने ख्याली पुलाव बना लेते हैं। पहले वैसा और दूसरा ऐसे लोगों के लिए है जिनकी लाइफ बहुत ही नॉर्मल चल रही है बट उन्हें बार बार ऐसा लगता है कि वो कुछ बड़ा करना चाहते हैं। They want to make a difference in this world और वो क्या है वो उन्हें नहीं पता। मतलब उनको हर वक्त ऐसा लगता है, यार कुछ तो करना है, कुछ बड़ा करना है, क्या करना है ये नहीं पता चल पाया, अभी तक मैं ये डिसाइड नहीं कर पा रही हूँ या कोई काम जम नहीं रहा है, समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करूँ, कैसे करूँ। तो इन दोनों में से अगर आप किसी भी कैटेगरी में आते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है Pritika Loonia और आप देख रहे हैं कैप्टन प्रीतिका। तो यार जो ऐसे लोग होते हैं जिनके सपने बहुत बड़े होते हैं ना, उनके पास आइडियाज़ की भी भरमार होती है। और मैंने काफ़ी कुछ ट्राई किया है अपने थॉट्स और आइडियाज़ और पूरे लाइफ को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए। आपने मेरे कुछ वीडियोस में देखा भी होगा कि मैं कैसे प्लान करती हूँ लिख कर डायरी में, या फिर मेरे Instagram स्टोरीज़ में देखा होगा मैं बोर्ड पर आ, मेरे मेरे ये सेटअप के ठीक सामने एक वाइट बोर्ड है जहाँ पर मैं लिखते रहती हूँ अपने प्लान्स को। तो ये कुछ तरीके हैं जिसको मैंने ट्राई किया है to how to not how to keep this place a bit less cluttered. यही सब कुछ करते करते मुझे notion के बारे में पता चला और कुछ महीने हो चुके हैं कि मैं notion use कर रही हूँ और जब से मैंने इसको यूज़ करना शुरू किया है मेरी लाइफ पूरी तरह से चेंज हो चुकी है। तो notion क्या चीज़ है और इससे कैसे मैं सब कुछ ऑर्गेनाइज़ करती हूँ, ये समझाने के लिए मुझे आपको अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर ले जाना पड़ेगा। चलिए तो गाइज़, अभी आप लोग जो मेरे स्क्रीन पर देख रहे हो वो notion का पूरा डैशबोर्ड है। ये डैशबोर्ड मेरा ही क्रिएट किया हुआ है। यहाँ पर आप ये सब में से कोई भी चीज़ें क्रिएट और एडिट कर सकते हो। अभी मैं आपको समझाने वाली हूँ कि मैं क्या करती हूँ weekly, monthly review, annual review, इसमें क्या-क्या लिखती हूँ और बहुत सारे एक्स्ट्रा ऐसी नई चीज़ें हैं जो मैं करती हूँ जो आपको इसमें से दिखाऊंगी। इसमें से काफ़ी कुछ आप भी कर सकते हो। पहले आपको बता दूँ ये notion पूरी तरह से फ्री है, तो मैं भी अभी पूरा फ्री वर्जन ही यूज़ कर रही हूँ, ऐसा कुछ नहीं है कि आपको ख़रीदना पड़ेगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इसका ऐप भी है और इसका वेब वर्जन भी है और डेस्कटॉप ऐप्स भी है। तो क्या है, ये हर जगह आराम से सिंक हो जाता है, जो कि मेरा फेवरेट पार्ट है। तो डैशबोर्ड जो है यहाँ पर ये सब मैंने क्रिएट किया है, इसका टेम्पलेट मुझे मिल गया था और टेम्पलेट का भी मैं लिंक आपको दे दूँगी। टेम्पलेट क्या होता है, जैसे थीम होते हैं ना वैसे। तो यहाँ पर मैं आपको अपना मंथली रिव्यू दिखाती हूँ। मंथली में अगर हम लोग अभी नवंबर चल रहा है तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि कुछ महीनों पहले ही मैंने शुरू किया है यहाँ पर सब कुछ आ, इसको यूज़ करना। तो सी नो, इसमें जो है ये सब ये सब आपको दिख रहा है ना, ये सब आप एडिट कर सकते हैं, आप अपने तरह से इसमें कुछ भी डाल सकते हो। तो यहाँ पर मैंने इनिशियल मंथली प्लान रखा है जहाँ पर what do you want to improve upon from last month. Last month में मैंने क्या किया, उसमें से क्या इम्प्रूव होना चाहिए, उसका डिटेल्स यहाँ पर रहता है। तो यहाँ पर जो मेरा थ्री मेन पॉइंट्स रहेगा कि जो मैंने लास्ट मंथ इतना अच्छे से नहीं किया, जो मुझे इस मंथ करना चाहिए, वो यहाँ पर है। ठीक है, फिर what projects I am working on this week, तो ये सारे प्रोजेक्ट्स हैं जिसके ऊपर मैं काम कर रही हूँ।
ठीक है। उसके बाद में व्हाट गोल जो है, इस तरह से काफ़ी कुछ है यहाँ पे। अब जब दो हफ्ता हो जाएगा तो मैं अपने फ़ोन में अलार्म रखती हूँ, मैं अपने फ़ोन में रिमाइंडर रखती हूँ हर महीने के पंद्रह तारीख को, जो मुझे रिमाइंड करता है कि notion में जाके अपडेट करो कि दो हफ्ते हो गए हैं, तुमने जो एक तारीख को ये सारा प्लान किया था इसमें से तुम्हारी प्लानिंग कैसे चल रही है। तो यहाँ पर मुझे सिर्फ क्लिक करना है और फिर लिखना है what's going well, all's good, तो बस ये लिखना है, हो गया। तो मतलब जो भी मुझे लिखना है वो मैं यहाँ लिख सकती हूँ। दो लाइन और लिखना है, कुछ और करना है, टेबल ऐड करना है, कुछ भी करना है that I can do. It's very customizable, जो ही जो कि मेरी one of the favourite part है इसका। और ये टॉगल है, ये टॉगल है मतलब इसको आप खुद, इसको आप ऐड भी, जैसे हम लोग जब ऐड में क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे ऑप्शन आता है, आपको टू डू लिस्ट चाहिए, हेडिंग चाहिए, बुलेटेड लिस्ट चाहिए, टॉगल, टॉगल मतलब ये वाला क्लिक करने से नीचे आप और लिखने का जगह आ जाएगा, कोट लिखना है, मतलब there are endless things which you can add in it. Table से लेके कैलेंडर से लेके कैनबैन बोर्ड, कैनबैन बोर्ड अगर आपको नहीं पता वो मैं आगे बता दूंगी क्या होता है। So this is how we can do our monthly reviews, ठीक है। It takes hardly five minutes, अगर पाँच मिनट आपको निकालना है सिर्फ ये चीज़ करने के लिए, क्योंकि ये वाला टेम्पलेट ऑलरेडी बना हुआ है, आपको कॉपी करना है, नेक्स्ट टाइम पेस्ट करना है और फिर से सिर्फ इसको भर देना है, पूरा का पूरा बनाना नहीं है। टेम्पलेट कहाँ से मिलेगा, ये मैंने, ये जहाँ तक मुझे याद है अली अब्दल का है, आ, मैं इसका लिंक आपको दे दूँगी टेम्पलेट का। नेक्स्ट अगर मैं आपको कुछ और इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाऊँ इसमें से, तो फिर से मैं अपने डैशबोर्ड पर ही चलती हूँ। अगर आप मेरा पॉडकास्ट सुनते हैं तो यहाँ पर मैं five things I learn this week, हर हफ्ते जो मैं पांच चीज़ें सीखती हूँ वो मैं यहाँ पर लिखती हूँ। तो इसमें मैंने कैसे किया हुआ है, जैसे अगर आप सेकेंड हफ्ते का देखो तो यहाँ पर कुछ नहीं बनाया, पॉइंट्स, पॉइंटर, बस मुझे सीधा पांच पॉइंट्स लिखने हैं जो मैंने उस हफ्ते में सीखी है। तो ये क्या है, कभी भी फ्री टाइम हुआ या जब भी वो चीज़ मैंने सुनी या सीखी, मैं तुरंत इसमें जाकर लिख देती हूँ, ताकि एक तो यहाँ से हट जाए, बार बार मेरे दिमाग में चले नहीं कि लिखना है लिखना है लिखना है, वो चीज़ हट जाए। इसके अलावा एक, एक जगह रहता है जहाँ पे मुझे बस उसको एक्सेस करना है, पॉडकास्ट का रिकॉर्ड बटन चालू किया और रिकॉर्ड करना शुरू हो गया। So it becomes really really easy, ठीक है। So this is the third week, Thursday को रिलीज़ होगा, आप लोगों को सुनना है तो आप Pritika Loonia पॉडकास्ट में जाके सुन सकते हो, ये हर जगह अवेलेबल है। Similar it's with annual review as well. Annual review क्योंकि अभी 2020 ख़त्म होने वाला है, so this I have just started. For example जैसे यहाँ पे stuff I am grateful for, यहाँ पे फिर से टॉगल है, पीपल को आप क्लिक करोगे तो the people who I am grateful for, उनके सबके बारे में लिखना and why I am grateful that they those people are in my life. Experiences जो क्या क्या चीज़ हमें क्या क्या सिखाई है पिछले पिछले पूरे साल में। तो यहाँ पर और भी कुछ लिखना है, अभी तक कंप्लीट नहीं है, बट आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि how you can also do this. और ज़रूरी नहीं है आप इसमें करो, आप पेपर पेन लेके एक डायरी में भी ये सब चीज़ कर सकते हो, बट क्योंकि ये फ्री है और मोबाइल में भी चलेगा, लैपटॉप में भी चलेगा, कुछ ना कुछ तो हम सबके पास है, तभी तो ये वीडियो आप देख रहे हो। तो क्यों नहीं ऑनलाइन ही सब कुछ किया जाए। सब डेटा तो अपना बैकअप है, सारा अपना डेटा आप किसी भी नए डिवाइस में अगर आप अपना जो ईमेल आईडी है, तो मैंने यहाँ अपने ईमेल आईडी से लॉगिन किया हुआ है, आप किसी अपने ईमेल आईडी से जब लॉगिन करोगे तो सब कुछ सिंक हो जाएगा, सब कुछ उसमें नए डिवाइस में भी आ जाएगा। तो मैं क्यों पेपर पेन में लिखूँ? और आगे का ज़माना डिजिटल का है, तो it's it's a good time to go digital, right. तो यहाँ पे stuff that discovered, life lessons, extra extra etcetera etcetera, जो जो आपके हो सकता है एनुअल रिव्यू, इस पर मेरा काम चल रहा है क्योंकि अभी तक, but by the time the year ends ये पूरा कंप्लीट होगा। इसके बाद फिर से डैशबोर्ड पे चलते हैं। ये यूट्यूब स्क्रिप्ट टेम्पलेट है। स्क्रिप्ट टेम्पलेट मतलब जैसे कि अभी मुझे स्क्रिप्ट लिखना है तो उसमें डिस्क्रिप्शन क्या होगा, उसमें उसकी हेडिंग क्या होगी, उसका मेन कंटेंट क्या होगा, उसका विनिंग पॉइंट क्या होगा, सबसे इंटरेस्टिंग पॉइंट उस पूरे वीडियो का क्या होगा, एंड कैसे करना है, वो सब इसमें जाता है। Five things I learn this week बताइए। हैबिट ट्रैकर, हैबिट ट्रैकर मतलब आपने अपने कुछ भी हैबिट को ऐड कर सकते हो। यहाँ पर ये इनबिल्ट दिया हुआ था यहाँ पर हैबिट ट्रैकर, इसी को मैं क्लिक करके दिखाती हूँ आपको। इसमें क्या करना है, अब जैसे ये वर्कआउट है, मुझे ये वर्कआउट नहीं करना, मुझे करना था कि आ, मैं डेली मेडिटेशन करूँ, तो ठीक है मैं इसको मेडिटेशन भी लिख सकती हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे इसको क्लिक कर दो, जिस दिन किया जिस दिन नहीं किया उस दिन मत क्लिक करो, तो आप देखोगे कि आप ट्रैक कर पाओगे अपने हैबिट को। बट ये वर्कआउट का है तो मैं इसको फिर से चेंज कर देती हूँ, ठीक है। तो दिस इज़ हाउ, और इसमें आप जितना चाहे उतना ऐड कर सकते हो, प्लस करो और ऐड करो, प्लस करो और ऐड करो, जितना चाहे उतना ऐड करते रहो। तो अभी मैं आपको एक और पेज में लेकर आई हूँ गोल्स बोल के, ये इनबिल्ट है, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए मैं यहाँ पर, ये प्रीलोडेड टेम्पलेट था, आ, मैं ये सिर्फ आपको समझाने के लिए, फॉर एग्जांपल टू डू. तो आज का मेरा, तो आज का मेरा काम है कि मुझे shoot the organise life video, ठीक है। तो जब मुझे ये वाला करना है, ठीक है, आ, तो ये टू डू लिस्ट में है। अब जब मैंने शूट कर लिया तो ये डूइंग में चला जाएगा, ठीक है। और जब ये शूट होके एडिट होके पूरा डन हो जाएगा तब इसको मैं यहाँ शिफ्ट कर सकती हूँ। अब यहाँ पे मुझे एक और चीज़ ऐड करना है, ठीक है, कि एक और चीज़ जो मैं कर रही थी इसके बारे में मैं लिखना भूल गई थी, I was making notes in Notion, तो वो चीज़ भी उसमें ऐड हो जाएगा। इस तरह से आप जितना चाहे उतना ऐड कर सकते हो और जिसको चाहे जहाँ चाहे वहाँ डाल सकते हो। और ये ये ज़रूरी है। अब मुझे यहाँ पे एक और चीज़ डालनी है कि editing, do to do, doing और डन के बीच में एडिटिंग भी डालनी है। तो all I had to do is add a group और एडिटिंग, ठीक है, हो गया। सो इट्स डन एडिटिंग. अब मैं इसको बीच में डाल देती हूँ यहाँ पर, क्योंकि एडिटिंग के बाद में ही वो डन होगा। तो शूट तो हो गया बट अभी एडिटिंग बाकी है, तो अभी ये यहाँ पर है। और जब ये कंप्लीट हो जाएगा ये चीज़ यहाँ आ जाएगी और फिर आप इसको डिलीट करो, आर्चीव करो, जो इच्छा वो करो। सो, इसको कैनबैन मेथड बोलते हैं कि इस तरह से नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड में भेजना, एक एक कैटेगरी से दूसरे कैटेगरी में जाना, राइट।
ओके सो now इसके इसके अलावा आप मेरा एक Instagram का ये देख सकते हो कि मैंने अपना पूरा मंथ प्लान किया था। तो इसमें आप ऐड इसमें फिर से आप प्लस में जाके आप जो इच्छा वो ऐड कर सकते हो, मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पर ये भी ऑप्शन आता है कि आप पूरे के पूरे कैलेंडर को ऐड करो, ये वाला दिख रहा है। इसको जब आप क्लिक करोगे तो एक पूरा कैलेंडर आ जाएगा। तो यहाँ मैंने कैलेंडर को ऐड किया, उसके बाद मैं हर डेट पे एक चीज़ असाइन कर दिया कि इस डेट को ये पोस्ट जाएगा। तो इस तरह से आप अपने हर दिन को भी ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो लिटरली इसमें पूरा लाइफ ही ऑर्गेनाइज हो गया यार, जो भी दिमाग में आइडिया है उसको सीधा इसमें लिख दो। रेजोनेंस कैलेंडर भी है, ये भी टेम्पलेट मैंने कहीं से लिया था। टेम्पलेट क्या होता है फिर से आपको समझा दूँ, इट्स लाइक अ थीम. इस एक मतलब जब आप नॉर्मल, जब आप नया पेज बनाते हो, अब देखो मैं यहाँ ऐड अ पेज कर दी तो ये पूरी तरह से ब्लैंक होता है। अब आपको पता नहीं इसमें क्या क्या करो, ठीक है। अब for example let's say new year plans, ठीक है। ओके सो अब मैं इसमें आइकन दे सकती हूँ न्यू ईयर के लिए, वो <laughs> अपने आप ही अच्छा आइकन दे दिया। अब मुझे न्यू ईयर प्लान्स के लिए क्या करना है कि नए साल से मे बी मेरे नए गोल्स पे काम करना है, तो ठीक है। अभी यहाँ पर मुझे क्या चाहिए, बुलेटेड लिस्ट चाहिए, टॉगल लिस्ट चाहिए। सपोज करो टॉगल लिस्ट चाहिए। टॉगल लिस्ट में मैंने लिखा food habits that needs to be changed, ठीक है, एंटर। ओके, अब ये टॉगल है, तो टॉगल मतलब इसको खोलेंगे तो यहाँ पर जैसे मैंने आपको पहले दिखाया था ना, यहाँ पर कुछ भी आप लिख सकते हो, यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हो, मोर फ्रूट्स, ठीक है। एंटर करके एक और चीज़ लिख दिया। अब यहाँ पे अगर आप नंबर वन करके लिखोगे तो जब, जब आप एंटर करोगे ना तो अपने आप नंबर टू आ जाएगा, ठीक है। और इसको टॉगल को बंद कर दिए तो वो बंद हो गया। सिमिलरली अगर आपको और भी कुछ ऐड करना है तो अगेन यू कैन कैलेंडर चाहिए, मुझे कैलेंडर चाहिए, मुझे पूरा जनवरी महीना को प्लान करना है, you know आप समझ रहे हो। और इसके बाद भी आपको डिटेल में जानना है एक एक चीज़ की कैसे स्टार्ट करें, तो आप गूगल का, आप यूट्यूब पर देख सकते हो, बहुत सारे वीडियोज़ हैं notion के ऊपर में। प्रोडक्टिव डाउन टाइम के लिए भी ये बहुत सही चीज़ है, अगर आपको नहीं पता तो बता देती हूँ। Productive down time, down time मतलब कोई भी ऐसा समय जब आप फ्री रहते हो और आपके पास कुछ करने को नहीं है अभी, तो उस चीज़ को पॉज, उस चीज़ को ज़्यादा प्रोडक्टिवली कैसे यूज़ किया जाए। अभी अगर आज मुझे बहुत ज़्यादा टाइम फ्री मिल गया तो वो एक डाउन टाइम है, तो उसमें मैं क्या करूँ, उसको प्रोडक्टिवली कैसे यूज़ करते हैं। मेरा कोई ख़ास काम करने का भी मन नहीं है, तो क्या करें, notion खोल के बैठ जाओ, इसमें तो सिर्फ टाइप करते रहना है। और जब आप अपने ही बारे में लिखते हो, अपने फैमिली के बारे में लिखते हो, अपने सपनों के बारे में लिखते हो ना, तो आप बोर भी नहीं होते हो। ऐसा नहीं है कि बोर हो रहे हैं, अच्छा लगता है लिखना। तो इस त, ये एक तरह से जर्नल हो गया, जैसे अपने डायरी लिखते थे ना हमेशा से, रोज़ रात को किसी किसी को आदत होती है अपनी डायरी लिखती है, उसी चीज़ को हम कर रहे हैं ज़्यादा डिजिटल वे में, ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड वे में और ज़्यादा इन डेप्थ डिटेल वे में। सो, जब आप ये सब चीज़ करने लगोगे ना तो खुद का एनालिसिस हम लोग अगर करने लग जाएंगे तो we will see improvement in ourselves. As I said guys, because it is also available on phone या कोई आपका तीसरा डिवाइस है, एंड्रॉयड हो, आईओएस हो या मैक हो या विंडोज़ हो, सब में चलता है ये। तो मेरे लिए बहुत इजी कर जाता है सिंक करना। तो क्या होता है, जब भी मेरे को एक जब भी मेरे को फ्री टाइम मिलता है, सपोज़ करें डॉक्टर के गए हैं, बहुत देर तक बैठना पड़ रहा है, and and that time I just open the Notion and उसमें से क्या क्या चीज़ है जिसको मैं अभी फिल कर सकती हूँ, या किस चीज़ के बारे में मैं लिख सकती हूँ उसके बारे में, या जो पहले कभी लिखा है उसको रीड करके कुछ ऑब्जर्व कर सकती हूँ। तो वो उसको, जैसे कि मैंने आपको बताया प्रोडक्टिव डाउन टाइम जिसे कहते हैं, तो उस तरह से यूज़ किया जाता, उस तरह से मैं इसको यूज़ कर लेती हूँ। And that is how we get a lot of things done in lesser time. Once you organize your thoughts down, आप थोड़ा सा माइंड मैपिंग करोगे, थोड़ा सा, थोड़ा सा इस तरह से नोट्स लोगे, तो क्या धीरे धीरे आपको स्ट्रक्चर दिखने लगेगा कि आप कहाँ जा रहे हो, क्या प्रोग्रेस हो रहा है। अगर आपको, आपने नहीं देखा है तो मैं आपको बता दूँ, मेरा एक वीडियो है seven steps that you need to take in seven days, and फिर आपका एक्शन प्लान चालू हो जाएगा। चाहे वो कुछ भी सपना था आपका, वो पूरा होने का जो शुरुआत है, जो नींव है, वो डल जाएगी आपकी। तो उसके लिए आप वो वाला वीडियो देखिए, मैं यहाँ पर उसका लिंक भी दे दूँगी, आप उसको क्लिक करके देख सकते हो। वहाँ पे मैंने सेवन डेज़ के लिए सेवन टास्क बताया, बहुत ही ईजी डूएबल टास्क है। आप कितने भी बिजी हो, आप चाहे फुल टाइम जॉब करते हो या फुल टाइम हाउस वाइफ हो या फुल टाइम स्टूडेंट हो, आपके एग्ज़ाम चल रहे हैं, तो भी आप टाइम निकाल पाओगे अगर आप उस टेक्निक्स को यूज़ करोगे तो। So do check that video out, it's right here. उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thank you.